बच्चों, सुप्रभात। आज हम लोग जो है पढ़ेंगे मनुष्यता कविता। और मनुष्यता कविता के जो कवि हैं मैथिलीशरण गुप्त हैं। बच्चों, थोड़ा पहले हम जो है मैथिलीशरण गुप्त के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। मैथिलीशरण गुप्त का जन्म जो है अट्ठारह सौ छियासी ईस्वी में झांसी के नज़दीक चिरगांव नामक स्थान पे हुआ था। और इनकी विशेष बात रही कि अपने जीवन काल में ही राष्ट्रकवि के रूप में जो है प्रसिद्ध हो गए। इनकी शिक्षा दीक्षा घर पर ही हुई। संस्कृत, बंगला, मराठी और अंग्रेजी भाषाएँ इन्हें समान रूप से आती थी। और गुप्त जी की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि यह राम भक्त कवियों में से एक थे। राम की कीर्तिगान इनकी चिरसंचित अभिलाषा थी, अर्थात इनके मन में यह अभिलाषा थी, यह इच्छा थी कि राम का जो चरित्र है अधिक से अधिक उसको जो है गान करें, उसको अपने कविता के माध्यम से लोगों तक पहुंचाएँ। इसके बाद जो है गुप्त जी की कविता की भाषा विशुद्ध खड़ी बोली है, भाषा पर संस्कृत का प्रभाव है। काव्य की कथा वस्तु भारतीय इतिहास के अंशों से ली गई है, जो भारत के अतीत का स्वर्ण चित्र जो है हमारे सामने उपस्थित करते हैं। गुप्त जी की जो प्रमुख कृतियों हैं वो हैं गुप्त जी की प्रमुख कृतियाँ साकेत, यशोधरा, जयद्रथ वध ये हैं। गुप्त जी के पिता सेठ रामचरण दास भी कवि थे और इनके छोटे भाई सिया राम शरण गुप्त भी एक प्रसिद्ध कवि हुए हैं। बच्चों जो है इस पाठ में कवि हमें यह बताता है कि प्रकृति में अन्य प्राणियों की तुलना में मनुष्य के अंदर जो चेतना शक्ति होती है, सोचने समझने की शक्ति होती है, वह अन्य जीवों से ज़्यादा होती है। वह अपना ही नहीं औरों के हित और अहित का भी ख्याल रखते हैं, औरों के लिए भी कुछ करने में मनुष्य समर्थ होता है। पशु होते हैं, चारा गाय जाते हैं, अपने हिस्से का चारा चर लेते हैं, लेकिन मनुष्य ऐसा नहीं कर सकता है। वह जो कमाता है, वो अर्जित करता है, जो कुछ भी उत्पादित करता है, वह अपने साथ साथ दूसरों के लिए भी उसका उपयोग करता है, औरों का सहयोग करता है। इस पाठ में कवि ने अपनों के लिए जीने मरने वालों को ही मनुष्य माना है, लेकिन यह मानने को तैयार नहीं कि ऐसे मनुष्यों में मनुष्यता के पूरे पूरे लक्षण भी हैं। वह भी तो उन मनुष्यों को ही महान मानता है जिसमें अपने और अपनों के हित चिंतन से कहीं पहले और सर्वोपरि दूसरों का हित चिंतन हो, दूसरों के बारे में चिंता करने की भावना हो। उसमें वे गुण हैं जिसके कारण कोई मनुष्य इस मृत्यु लोक से गमन कर जाने के बावजूद युगों तक और औरों को याद किए जाने में भी बना रह पाता है।
इसमें जो है लेखक ने उस की मृत्यु को जो है सुमृत्यु कहा है, अर्थात ऐसी मृत्यु को सुमृत्यु कहा है जो व्यक्ति दूसरों के लिए अपना धन संपत्ति को जो है न्यौछावर कर देते हैं, अर्थात जो दूसरों के काम आते हैं उसी को ही लेखक कवि ने मनुष्य माना है। मनुष्य जो है कौन है, क्या उसके गुण हैं, किसकी मृत्यु को सुमृत्यु लेखक ने कहा है, इस पाठ में यही सारी बातें जो है और ये लेखक ने बताई हैं। इस जो है कविता में कवि ने हमें जो है विभिन्न प्रकार के प्राचीन कवियों, ऋषियों, मुनियों और राजाओं का जो है उदाहरण देते हुए बताया है कि कैसे कैसे लोगों ने जो है दूसरे की हित की बात की है, दूसरे के हित के बारे में सोचा है। तो बच्चों आइए हम लोग पढ़ते हैं कविता मनुष्यता। विचार लो कि मृत्यु हो न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यो मरो की याद जो करे सभी। हुई नहीं सुमृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, मरा नहीं वही कि जो जिया ना आपके लिए। वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। बच्चों इस जो है इन पंक्तियों में इस पद में कभी ये कहता है कि विचार लो, सोच कर लो कि वही मृत्यु मृत्यु सबकी निश्चित है और मृत्यु होना बिल्कुल निश्चित है, कोई उसे टाल नहीं सकता, इसलिए मृत्यु से डरने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन कभी यह भी कह रहा है कि मरो, लेकिन इस प्रकार मरो, इस प्रकार मृत्यु को प्राप्त करो कि सभी लोग आपको जो है याद करें। अगर इस तरीके आपकी मृत्यु नहीं होती कि आपको सब लोग याद करें तो आपकी मृत्यु सुमृत्यु यानी अच्छी मृत्यु नहीं है। आपका जीना और मरना व्यर्थ है, कोई उसका लाभ नहीं है। कवि यहाँ पे बता रहा है कि वही मनुष्य, वो मनुष्य मरता नहीं है, मर करके भी अमर रहता है, जो अपने लिए नहीं, अपने साथ साथ दूसरों के लिए भी अपना जीवन जीता है, अर्थात परोपकार का कार्य करता है। कवि यहाँ कह रहा है कि वही पशुओं की प्रवृत्ति है कि आप आप अर्थात अकेले अकेले ही सब कुछ किया, अर्थात जो मनुष्य अकेले अकेले स्वयं खा पी लेते हैं, दूसरों के परोपकार, दूसरों की हित की बात नहीं करते हैं, कवि ने उन्हें वास्तविक रूप से मनुष्य नहीं माना है, बल्कि उन्हें जो है पशु के रूप में माना है, उनकी इस आदत को, इस गुण को पशु की प्रवृत्ति माना है। और कवि कह रहा है कि वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरता है, जीता है। उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती, उसी उदार की सदा सदी सजीव कूर्ति कूंजती, तथा उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। अखंड आत्मभाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि यहाँ कह रहा है कि सरस्वती अर्थात यहाँ लेखक, कवि या सामान्य जनता या लोगों के द्वारा जो बातें लिखी जाती हैं तो उसी व्यक्ति के बारे में लिखी जाती हैं जो दूसरों का परोपकार करते हैं, दूसरों का हित करते हैं। और ऐसे ही उदार व्यक्तियों से धरा पृथ्वी अपने आप को कृतार्थ मानती है, अपने आप को जो है धन्य मानती है। ऐसे ही उदार व्यक्तियों की जो है सदैव सजीव कीर्ति, सजीव कीर्ति मतलब जो है मनुष्यों के द्वारा उसका हमेशा गुणगान किया जाता है। तथा ऐसे उदार व्यक्तियों को जो परोपकार का काम करते हैं, दूसरों का हित करते हैं, उसी को समस्त सृष्टि अर्थात सारा विश्व उसकी पूजा करता है। अखंड आत्मभाव जो असीम विश्व में भरे और उस व्यक्ति की पूजा संसार में की जाती है जो यह सारे विश्व में यह भावना रखे कि सारा विश्व एक है, किसी में कोई अंतर नहीं है, अर्थात सब आपस में भाई भाई हैं, सबको एक दूसरे की मदद करना चाहिए। कवि कहता है कि वही मनुष्य मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे, अर्थात जो परोपकार करे वही सच्चा मनुष्य है, अर्थात उसके अंदर मनुष्यता के गुण नहीं। बच्चों अगला जो पद है, क्षुधार्त रंत देव ने दिया करस्त थाल भी तथा दधीच ने दिया परार्थ हस्ति जाल भी, उसी नर क्षितीश ने स्वमांस दान भी किया, सहर्ष वीर कर्ण ने शरीर चर्म भी दिया, अनित्य देह के लिए अनादि जीव क्या डरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। यहाँ बच्चों जो है देखिए, रंत देव, क्षुधार्थ भूखे, रंत देव, रंतिदेव जो है एक राजा थे और इनके बारे में कहा जाता है कि ये बहुत भूख से व्याकुल थे, काफ़ी दिनों से इन्हें खाना नहीं मिला था। जैसे ही ये खाना खाने के लिए, भोजन के लिए थाली हाथ में लेकर के चाहे खाने के लिए बैठे, वैसे ही एक दूसरा व्यक्ति आता है जिसने इनसे जो है भोजन की मांग की और कहा कि मैं बहुत दिनों से भूखा हूँ। तो रंतिदेव ने बिना भोजन किए हुए अपना थाल जो है उसको दे दिया था। बच्चों इसी प्रकार दधीच के बारे में कहावत है, उनके बारे में जो है हमें जो जानकारी मिलती है, जो पुराणों से लेख मिलता है कि दधीच एक महान ऋषि थे और जो देवताओं और दानवों के बीच जो है लड़ाई शुरू हुई तो दानवों को पराजित करने में देवता जब असमर्थ हो गए तो उन्होंने ब्रह्मा जी से पूछा कि अब क्या किया जाए, कैसे जो है इन दानवों का विनाश किया जाए, राक्षसों का विनाश किया जाए। तो ब्रह्मा जी ने इन सभी देवताओं को बताया था कि आप लोग जो है दधीच ऋषि के पास जाइए, यदि वो अपनी अस्थियां दे दें तो उनकी अस्थियों से जो अस्त्र बनेंगे उनसे जो है राक्षसों का विनाश हो जाता है, हो सकता है। ऐसा सुनकर के सभी देवतागण जो है दधीच ऋषि के पास गए, उनसे सारी बातें बताई। दधीच ऋषि ने जो है यह सुन करके उन्हें बड़ी प्रसन्नता हुई और उन्होंने यह कहकर बड़ी प्रसन्नता जाहिर की कि अगर मेरे शरीर जो दूसरों के हित में परमार्थ के काम आता है तो बहुत अच्छा होगा। और ऐसा कह करके जो ही उन्होंने तुरंत जो है योग के द्वारा अपने शरीर को भस्म कर दिया और वहाँ पर केवल हड्डियों का ढांचा शेष रह गया, अस्थियों का जाल शेष रह गया। उससे बच्चों ऐसा कहा जाता है कि चार प्रकार के अस्त्र बने। एक जो है वज्र नामक अस्त्र था जो इंद्र के पास था, जिससे जो है इंद्र ने राक्षसों का वध किया। दूसरा जो है एक धनुष बना था जिसका नाम अजगो था, जो भगवान शंकर के पास था। उसके द्वारा शंकर जी ने जो है राक्षसों का विनाश किया। वही जो है धनुष बाद में सीता जी ने उठाया था, जो उनके स्वयंवर में रखा गया था और जिसे श्री राम ने तोड़ा था। बच्चों, तीसरा धनुष जो बना था वह था जो है सारंग, जो भगवान श्री राम के पास था, जिसके द्वारा उन्होंने राक्षसों का वध किया था। और चौथा धनुष, चौथा जो हथियार बना था वह था गांडीव धनुष, जो अर्जुन के पास था और उसके द्वारा भी उन्होंने धर्मार्थ के काम किए और राक्षसों का वध जो है किया। इसी प्रकार बच्चों उसीनर की जो है कहानी मिलती है कि गंधार, उसीनर मतलब गंधार के राजा क्षितीज थे। उन्होंने जो है अपना स्वमांस दान किया और स्वमांस दान करने के पीछे कहानी यह है कि वह एक बार बैठे हुए थे राज्यसभा में, तभी एक शिकारी ने जो है एक कबूतर का वध किया। कबूतर उड़ते उड़ते उनके जो है पास जाकर के गिर गया। क्षितीश ने जो है, राजा ने उसको जो है अपने पास कबूतर को रख लिया और शिकारी के मांगने पर उन्होंने कहा कि मैं इसे नहीं दे सकता हूँ, ये मेरी शरण में आया, मैं इसकी रक्षा करूँगा। इस पर शिकारी ने कहा कि तुम अगर इसे नहीं दोगे तो अपने जंघे का, अपने शरीर का जो है मांस इस कबूतर के बराबर दे दो। ऐसा कहा जाता है कि राजा ने जो है अपने जंघे से मांस काट कर देना शुरू किया और उनका सारा शरीर चढ़ गया, लेकिन उस कबूतर के बराबर मांस नहीं हो पाया। बाद में जो है शिकारी अपने वास्तविक रूप में आया, जो बताया जाता है कि ईश्वरीय रूप में व्यक्ति थे। इसी प्रकार जो है कर्ण का उदाहरण मिलता है कि कर्ण जो है जो उनके पास कवच कुंडल थे, उनको पता था कि ये जो है हमारे शरीर की रक्षा के लिए हैं और जो भगवान सूर्य ने उन्हें दिया था, लेकिन इसके बाद भी उन्होंने इंद्र के मायावी रूप को जो ब्राह्मण बन करके आए थे दान दे दिया और कर्ण वैसे भी जो है बहुत दानी आदमी थे। इन कहानियों के द्वारा जो है कवि ये कहना पा, कहना चाह रहा है कि रंतिदेव जो है भूख से व्याकुल होते हुए भी दूसरों का हित किया, दूसरों को भोजन दिया और इस प्रकार जो उनकी कीर्ति आज भी गूंजती है। उसी प्रकार दधीच ऋषि ने जो है अपनी अस्थियों का जो है ढांचा दे करके, अपनी अस्थियाँ दे करके देवताओं के हित, दूसरों के परमार्थ का काम किया। इसीलिए लोग आज उनका भी नाम लेते हैं। इसी प्रकार राजा क्षितीश के बारे में भी कहा जाता है और कर्ण को भी जो है बहुत ही दानी व्यक्ति था, इसीलिए आज हम उसका नाम लेते हैं। कवि यहाँ पे कह रहा है कि अनित देह के लिए जो देह नासवान है उसके लिए जो है अनादि जीव, अर्थात का ऐसा माना जाता है कि आत्मा कभी मरती नहीं, अजर अमर है, उसके लिए कह रहा है कि डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, अर्थात आत्मा अजर है, अमर है, उसे मरना ही नहीं है, तो मरणशील देह के लिए चिंता करने की क्या आवश्यकता है। और सच्चा मनुष्य वही है जो दूसरे का हित करता है, दूसरों के जो है भलाई का कार्य करता है। सहानुभूति चाहिए महाविभूति है यही, वशीकृता सदैव ही बनी हुई स्वयं ही। विरुद्धवाद बुद्ध के दया प्रवाह में बहा विनीत लोक वर्ग क्या न सामने झुका रहा, आहा वही उदार है परोपकार जो करे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि जो है इन पंक्तियों में बताना चाह रहा है कि ये जो सहानुभूति है यह बहुत बड़ा गुण है, महाविभूति है, सबसे बड़ा गुण है, और इस सहानुभूति के जो है बस में हमेशा पृथ्वी बनी रहती है। सदैव पृथ्वी जो है सहानुभूति के बस में रहती है, अर्थात जो लोग दूसरों का हित करते हैं, दूसरों के प्रति सहानुभूति रखते हैं, दूसरों के प्रति दया माया की भावना रखते हैं, पृथ्वी सदैव उनके जो है बस में रहती है। सदैव पृथ्वी पर ऐसे लोगों का राज्य चलता है। और कवि ने जो उदाहरण देते हुए कहा कि विरुद्धवाद बुद्ध का दया प्रवाह में कहा, वह विनीत वर, लोक वर्ग क्या न सामने झुका रहा, अर्थात जो है बुद्ध के जो विरोधी लोग थे वो भी बुद्ध की दया और करुणा के आगे जो है उनके सामने से हट गए और उनके बाद में अनुयायी हो गए। समस्त जो है संसार के लोग बुद्ध के जो है अनुयायी बनने लगे, समस्त लोग जो है उनके सामने झुक गए, दंडवत करने लगे। आहा वही उदार है परोपकार जो करे। कवि यहाँ कह रहा है कि वही व्यक्ति उदार है, वही व्यक्ति अच्छा है जो परोपकार करे, दूसरों का हित करे, दूसरों के भलाई के लिए कार्य करे। और कवि यहाँ फिर कह रहा है कि वही सच्चा मनुष्य है जो मनुष्य के लिए अपना जीवन न्यौछावर करे। रहो न भूल के कभी मदांध तुच्छ वित्त में, सनाथ जान आपको करो न गर्व चित्त में। अनाथ कौन है यहाँ त्रिलोकनाथ साथ है, दयालु दीन बंध के बड़े विशाल हाथ है। अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो करे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। कवि इन पद में कह रहा है कि कभी भी अपने आप को इस भ्रम में मत रखिए। किस भ्रम में? पैसे के भ्रम में, कि अगर आपके पास थोड़ा सा धन हो गया तो आप उसमें मदान मत हो जाइए, उसमें बौरा मत जाइए, पगला मत जाइए। क्योंकि जब आप व्यक्ति के पास धन हो जाता है तो वह समझता है कि सारी दुनिया का मालिक मैं हूँ, मेरे अलावा कोई कुछ भी नहीं है। थोड़ी सी दूसरों की मदद कर दिया तो लोग ये समझने लगते हैं कि मैं ही सब कुछ हूँ। कवि यहाँ कह रहा है कि वित्त में अर्थात पैसा पा करके आपको मदांध नहीं होना है और अपने मन में यह भावना नहीं लानी है कि हम दूसरे के मालिक हैं, हम दूसरे को भोजन पानी नहीं देंगे तो भूख से मर जाएगा। क्योंकि कवि सीधे कह रहा, अनाथ कौन है यहाँ, इस दुनिया में कोई अनाथ नहीं है। इसलिए आप यह मत समझिए कि अगर हम किसी को जो है मदद नहीं करेंगे तो उसकी मदद नहीं होगी, क्योंकि इस दुनिया में कोई अनाथ नहीं है। कवि कह रहा त्रिलोकनाथ साथ है। त्रिलोकनाथ त्रिलोकनाथ बच्चों, यहाँ जो है परमपिता परमेश्वर की ओर, ईश्वर की ओर संकेत किया गया है। और आगे कवि कह रहा दयालु दीन बंध के बड़े विशाल हाथ हैं। दीनों पर दया करने वाले दीनों के भाई, अर्थात भगवान के जो हाथ हैं, वो बहुत बड़े हैं, बहुत विशाल हैं, वो हर व्यक्ति तक पहुँच जाते हैं। अतीव भाग्यहीन है, वह व्यक्ति भाग्यहीन है जो अधीरता मन में रखते हैं। अर्थात कवि जो है इन पंक्तियों में कहता है कि हमें पैसे पर घमंड नहीं करना चाहिए, हमें ये नहीं मानना चाहिए कि हम दूसरों के मालिक हैं, दूसरों को जो है जी रक्षा करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ कोई किसी की रक्षा करने वाला नहीं है, क्योंकि यहाँ कोई अनाथ है ही नहीं है। भगवान सबके मालिक हैं और उस भगवान के, उस ईश्वर के जो दीन दुखियों की सहायता करते हैं, बहुत बड़े विशाल हाथ होते हैं और उस दुनिया में भाग्यहीन वही है जो अधीरता की भावना अपने मन में रखता है। अर्थात क्या है, मनुष्य सच्चे रूपों में दूसरों की मदद जो करते हैं वही अच्छे मनुष्य होते हैं। अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े, समक्ष ही स्वभाव जो बढ़ा रहे बड़े बड़े, परस्परावलंब से उठो तथा बढ़ो सभी। अभी अमर्त अंक में अपंक हो चढ़ो सभी, रहो नहीं कि एक से न काम और का सरे, वही मनुष्य के लिए मरे। ये है अंतरिक्ष। अंतरिक्ष जो है कहा जाता है नभ के लिए, आसमान के लिए, जहाँ कुछ भी दिखाई हमें नहीं देता, चारों तरफ केवल जो है प्रकृति ही प्रकृति दिखाई देती है। अर्थात कवि ये कह रहा है कि अंतरिक्ष में जो है अनंत देवता खड़े हुए हैं और वो हमारा जो है स्वागत करने के लिए अपनी बाहें बढ़ा रहे हैं। और बाहें कब बढ़ा रहे हैं? जब एक दूसरे की मदद करके आगे बढ़ते हैं। और जो लोग दूसरे की मदद करते हैं उनका जो है ईश्वर भी, भगवान भी जो है हाथ फैला करके, बाहें पसार करके स्वागत करते हैं। कवि कह रहा है कि परस्परावलंब से एक दूसरे की मदद करो, आगे बढ़ो, आगे चलते चलो, अभी अमर्त अंक से अपंक हो चढ़ो सभी। और क्या है, अभी जो मृत्यु वाली, मृत्यु की गोद में चढ़ने से पहले आप जो है निष्कलंक हो जाइए, साफ सुथरे हो जाइए। और जो है कवि यहाँ कह रहा है कि रहो न, रहो न यूं कि काम एक से न काम और का सरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। और कवि यहाँ कह रहा है कि इस प्रकार नहीं रहना चाहिए कि हम एक दूसरे की मदद ना कर सकें। मनुष्य मात्र है तो उसे एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, एक दूसरे की सहायता करनी चाहिए। और वही मनुष्य जो दूसरों की मदद करता है, सहानुभूति दूसरों के प्रति रखता है, वही सच्चे अर्थों में जो है मनुष्य है। मनुष्य मात्र बंधु है, यही बड़ा विवेक है। पुराण पुरुष स्वयंभू पिता प्रसिद्ध एक है, फलानुसार कर्म के अवश्य व भेद है, परंतु अंतरैक्य में प्रमाणभूत भेद है।
अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यथा हरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। बच्चों, यहाँ जो है कवि कह रहा है कि मनुष्य मात्र बंधु है, मनुष्य आपस में भाई भाई है, यह बड़े विवेकी है, बड़े समझ की बात होती है। और इस समझ की बात इसलिए है कि पुराण पुरुष स्वयंभू पिता प्रसिद्ध एक है। पुराणों में जो प्रसिद्ध स्वयंभू नामक व्यक्ति है, वही सारे संसार का जन्मदाता है, सबका पिता है। और ये के कारण से, क्योंकि जो है पौराणिक लेखों में ये माना जाता है कि स्वयंभू ऐसे व्यक्ति हैं जिनके द्वारा जी है मनुष्य जाति की उत्पत्ति हुई। तो जब सारे मनुष्यों का उत्पन्न करने वाला एक ही व्यक्ति है तो सारे मनुष्य आपस में एक दूसरे के भाई हुए, यह बहुत ही ज्ञान की बात है। लेकिन कभी कह रहा है कि फलानुसार कर्म के अवश्य वाह भेद हैं, और जो व्यक्ति जैसे कर्म करता है उसके अनुसार से कुछ बाहरी भेद हैं, दिखावे वाले भेद हैं, लेकिन परंतु अंतरैक्य में वह प्रमाणभूत भेद है। लेकिन जो अंतर है वह जो है वेदों के द्वारा प्रमाणित बात है कि सभी लोग जो है एक ही ईश्वर की संतान है, एक ही ईश्वर के द्वारा उत्पन्न हैं, इसलिए सब आपस में क्या है, एक दूसरे के भाई हैं। अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्यथा हरे, और एक भाई दूसरे भाई की अगर पीड़ा को, कष्ट को मदद के, के द्वारा नहीं हल करता है तो ये बहुत ही अनर्थ की बात है, बहुत ही गलत बात है, ऐसा कवि का मानना है। और वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरता है। बच्चों जो है यहाँ यह देखने वाली बात है कि पुराणों के द्वारा जो प्रसिद्ध बात है कि वह सारे मनुष्य जो है एक दूसरे के भाई भाई हैं। अगर इसे थोड़ा सा विज्ञान की दृष्टि से देखा जाए तो हर इंसान के अंदर हड्डियाँ, पसलियाँ, खून सब जो है एक जैसा, सब व्यक्तियों के दो ही आंख होती, किसी के तीन नहीं होती, नाक भी एक जैसे, मुंह भी सबके एक होता है, कान भी सबके एक होते हैं, बाहर से लेकर के अंदर तक की सारी शारीरिक संरचना एक जैसी होती है। इसीलिए कवि कह रहा है कि जब सभी मनुष्य एक जैसे हैं, एक ही ईश्वर के बनाए हुए हैं, तो सब एक दूसरे के भाई भाई हैं और सभी को एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। कवि कह रहा चलो अभीष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, विपत विघ्न जो पड़े उन्हीं ढकेलते हुए, घटे न हाल हेल मेल हा बढ़े न भिन्नता कभी, अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी, तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। अर्थात कवि यहाँ कह रहा है कि अपना जो निश्चित मार्ग आपने निश्चित लक्ष्य निर्धारित कर लिया है, उस रास्ते पे जो है आगे बढ़ते चलिए और कैसे हर्ष के साथ खेलते कूदते हुए प्रसन्न पूर्वता पूर्वक जो है प्रसन्नता पूर्वक आगे बढ़िए, और जो रास्ते में विपत्तियां आए, मुसीबतें आए, संकट आए, उन सबको जो है बगल में ढकेलते जाइए, रास्ते से हटाते जाइए। लेकिन ये सब करते हुए हमें एक बात जरूर ध्यान रखना है कि जो आपस में हेल मेल है, जो मित्रता है, जो पारस्परिक संबंध हैं, वो कभी ख़त्म ना होने पाए और बीच में जो मनुष्य मनुष्य के बीच की दूरी है वो कभी बढ़ने ही ना पाए। क्योंकि अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी, और सबको बिना किसी तर्क के, बिना किसी विचार भेद के एक ही पंथ को, एक ही रास्ते को चुन लेना चाहिए जो रास्ता हमने निर्धारित किया है। तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे, तभी हम समर्थ हो पाएंगे कि एक दूसरे की मदद करते हुए स्वयं आगे बढ़ पाएंगे, अन्यथा ऐसा संभव नहीं होगा। और कवि कह रहा है कि वही मनुष्य सच्चे अर्थों में मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरता है, मनुष्य के लिए जो है अपना जीवन बलिदान करता है। बच्चों जो है अगर हम संक्षेप में, संक्षिप्त में देखें तो इस कविता में जो प्रमुख बात यह कही गई है, वो पूरा कविता का जो सारांश यह है कि आदमी का जीना और मरना अर्थहीन है, जो अपने स्वार्थ के लिए जीता या मरता है। हमें दूसरों के लिए भी कुछ ना कुछ काम करना चाहिए और ऐसा काम करना चाहिए कि मरने के बाद भी लोग हमें याद रख सकें। जो आदमी पूरे संसार में जो है भाईचारा की भावना का संचार करता है, उसी उदार व्यक्ति की जो है कीर्ति, उसकी प्रसिद्धि जो है युगों युगों तक गूंजती रहती है और धरती के सभी लोग जो है सदैव उसके प्रति जो है कृतज्ञ रहते हैं। सारे संसार के लोग उस उदार व्यक्ति की पूजा करते हैं और सरस्वती अर्थात कवि लेखक जो भी होते हैं उसी का बखान जो है करते हैं। पौराणिक कथाओं में जो है ऐसी है महान दानियों की जो है अनेकों कहानियाँ भरी पड़ी हैं। जैसे हमने आपको जो है बताया रंतिदेव, दधीच, उसीनर, कर्ण आदि ये सब जो है ऐसे व्यक्ति हैं जो महादानी थे। इनकी कहानियाँ आज भी हमें सुनने को मिलती हैं। जो और ऐसे व्यक्ति जो दूसरों के हित के लिए अपना सब कुछ दान कर देते रहे हैं। भगवान के हाथ इतने बड़े हैं कि उनका हाथ सबके सिर पर होता है, वो सबकी मदद के लिए आते हैं। इसलिए हमें कभी यह सोचकर घमंड नहीं करना चाहिए कि हमारे पास बहुत संपत्ति है, बहुत यश है और हम दूसरों की मदद नहीं करेंगे तो किसी का उद्धार नहीं होगा। कवि कह रहा है कि ऐसा अधीर व्यक्ति जो है भाग्यहीन होता है, जिसे अपने कर्म पर भरोसा नहीं होता, जो धैर्य नहीं रखते वही भाग्यहीन होते हैं। और ब्रह्मांड के अनंत देवी देवता जो है जनहित के लिए एक दूसरे के साथ जो मिलकर के काम करते हैं, उसी तरह इंसान को भी अपने आपसी भाईचारे के साथ काम करना चाहिए। अर्थात जैसे जो व्यक्ति अच्छा काम करते हैं ईश्वर भी उनकी मदद करते हैं, ऐसा जो है कवि ने यहाँ पर हमको बताया है। बच्चों जो है हम एक बात यह देखते हैं कि इस पाठ में कवि ने सबसे ज़्यादा जो बात कही है, सबसे ज़्यादा जो बात पर बल दिया है, वह बात यह है कि व्यक्ति को दूसरे को जो है परोपकार का कार्य करना चाहिए। बच्चों अब थोड़ा सा जो है हम लोग जो है गुप्त जी की साहित्यिक विशेषताओं को देख लेते हैं। तो गुप्त जी की साहित्यिक विशेषताओं में राष्ट्रीय भावना, प्रकृति के विविध रूपों का चित्रण, भारतीय नारी के त्याग का चित्रण, संस्कृत प्रेम, नवीनता के प्रति आस्था, समन्वय की भावना, जाति एकता, इनके काव्य की जो है बहुत ही उल्लेखनीय विशेषताएं हैं। गुप्त जी एक आशावादी कवि रहे हैं। गुप्त जी के काव्य में विविधता का स्वर मिलता है, इसलिए काव्य में प्रायः सभी रसों का, जितने भी जो है दस रस होते हैं, सभी का जो है सफल चित्रण किया गया है। उनके काव्य में श्रृंगार रस, करुण रस, शांत रस, वीर रस तथा वात्सल्य रस का पूरी तरह से जो है स्पष्ट दिखाई देता है। गुप्त जी जो है खड़ी बोली के जो है कवि हैं और उनकी भाषा पर ब्रज और संस्कृत का भी प्रभाव है। गुप्त जी ने प्रबंध काव्य, गीत काव्य और मुक्तक काव्य आदि सभी काव्य के रूपों में रचना की है। अलंकारों का प्रयोग करके गुप्त जी ने अपनी भाषा को और भी अधिक प्रभावशाली बना लिया है। गुप्त जी राष्ट्रीय काव्य धारा के प्रधान कवियों में से एक हैं। वे जातीय संस्कृत के गौरव को, अर्थात भारत के इतिहास के गौरव को अक्षुण्ण रखने वाले कवि हैं और उस गौरव का वो हमेशा गुणगान करते रहते हैं। बच्चों जो है इस पाठ में जो है ये प्रमुख बातें आपकी यही हैं और इसके साथ साथ जो है बच्चों अब ये पाठ जो है समाप्त हुआ। इससे संबंधित कोई भी प्रश्नोत्तर, कोई भी जानकारी तो आप हमसे पूछें। धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।